Hi everyone, welcome to our YouTube channel. और जो क्लासेस कर रहे हैं लगातार उनके लिए welcome to our classes. Good evening everyone, good evening. तो आज चैप्टर हम लोग जो पढ़ा रहे थे माइन फायर एंड स्पॉन्टेनिसिटी, उसी चैप्टर में अब जब हम लोग आगे बढ़ेंगे। प्रीवियस चैप्टर में हम लोग बहुत कुछ पढ़ चुके हैं और इसी चैप्टर का बहुत सारा पोर्शन हम लोग पढ़ चुके हैं। अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, आज चैप्टर को आगे बढ़ाते हुए आगे बढ़ते हैं। तो अब कुछ पॉइंट हम लोग डिस्कस कर रहे थे। प्रिवेंटिव मेजर में भी ये टॉपिक हो चुका था, dealing with fire in surface, spontaneous heating of coal, process of self heating, initial stage, final stage, इस इंक्यूबेशन पीरियड, ये भी हो चुका था। अगर क्लासेस रेगुलर नहीं कर रहे हैं तो ग्रुप पे आपका जो ग्रुप होगा जिसमें मैंने आपको ऐड किया है उसमें लिंक आया होगा, आप उस लिंक पे क्लिक करके देख सकते हैं। प्रीवियस का क्लासेस रिकॉर्डेड वीडियो सब अवेलेबल है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अभी प्रिवेंशन ऑफ अंडरग्राउंड फायर ये भी हम पढ़ा चुके थे प्रीवियस क्लास में। डीलिंग विथ अंडरग्राउंड फायर ये में भी ये नहीं पढ़ा थे। चलिए तो आज हम लोग बताते हैं dealing with underground fire. Underground fire से कैसे डील करते हैं। इससे पहले सरफेस वाला हम लोग डिटेल में पढ़े थे कि अंडरग्राउंड माइंस में क्या प्रिकॉशन लेते हैं, क्या प्रिवेंशन लेते हैं, इंटरप्रिटेशन क्या होता है सैंपल का, और स्पॉन्टेनियस हीटिंग, इंक्यूबेशन पीरियड, बहुत सारे टॉपिक पढ़ चुके थे। अब एक टॉपिक पे आते हैं डीलिंग विथ अंडरग्राउंड फायर, यानी कभी किसी माइंस में अंडरग्राउंड फायर हो जाए तो उस कंडीशन में आपको क्या करना है। तो याद कीजिए एक फायर एक्सटिंग्विशर वाला पहला चैप्टर जो हम पढ़ाए थे, डिटेल में समझाए थे आपको कि ए टाइप का, बी टाइप का, सी टाइप का, डी टाइप का और ई टाइप का, ये पांच टाइप का फायर एक्सटिंग्विशर हुआ करता था, पांच टाइप का फायर हुआ करता था, आग हुआ करता था। और हर आग के लिए कुछ ना कुछ ज़्यादा प्रीफर किया जाता था। एक प्रीडोमिनेंट होता था कि यार अगर ए टाइप का फायर है तो आप सी ओ टू गैस वाला इस्तेमाल कीजिए, बी टाइप का फायर है तो आप ड्राई पाउडर का इस्तेमाल कीजिए, सी टाइप का, तो ऐसा कर करके रिकमेंडेशन का लिस्ट था जो मैंने बताया था, आपको समझाया भी था। तो जितना भी क्लास ऑफ फायर है उस क्लास ऑफ फायर को तो एकदम रट लीजिएगा और उसमें कौन सा फायर एक्सटिंग्विशर का इस्तेमाल किया जाता है वो भी पढ़ लीजिएगा। और थोड़ा थोड़ा तो सब फायर एक्सटिंग्विशर के बारे में लिखा भी है पीपीटी में, मैं सेंड कर दूंगा आज आप लोगों को, तो वो भी आप कर लीजिएगा, ठीक है। अभी कुछ पॉइंट है वो मैं आपको समझा देता हूँ। देखिए आग अगर आप ए टाइप का है दिक्कत नहीं होता है जनरली, बी टाइप का है दिक्कत नहीं होता है जनरली, डी टाइप का भी है दिक्कत नहीं होता है। दिक्कत कहाँ होता है? सी और ई टाइप का, यानी अगर ऑयल में आग लग जाए, गैसेस में, सॉरी या गैसेस में आग लग जाए और ऑयल वाला में आग लग जाए या फिर इलेक्ट्रिसिटी में आग लग जाए तो बड़ा समस्या हो जाता है, ठीक। तो उसमें कुछ स्पेसिफिक फायर एक्सटिंग्विशर का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि एग्जांपल लेते हैं, अगर मान लीजिए सी ओ टू वाटर टाइप का फायर एक्सटिंग्विशर है, इसको आप बिजली वाला आग में बुझाने का कोशिश करते हैं और लाइव इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट है, यानी बिजली उसमें से प्रवाहित हो रहा है, तो उस कंडीशन में जो सामने वाला बंदा होगा वो झुलस सकता है, अगर वो मोटर का करंट है, ठीक है, अगर वो, अ, जो ब-, हाई वोल्टेज होता है उसका करंट होता है, ठीक है, तो ये सब कंडीशन में क्या होगा, उस बंदे का डेथ भी हो सकता है, ठीक है, क्योंकि मोटर का करंट के बारे में आप लोगों को हम पहले बताए थे कि इसमें जो वेव बनता है वो आपका ऐसा करके वेव बनता है, इसमें पॉ-, पॉजिटिव नेगेटिव नहीं होता है बल्कि सिर्फ पॉजिटिव होता है, जिसके कारण वो ज-, अगर बंदा छुआ हुआ है, मोटर को पकड़ा है या आग बुझा रहा है मोटर का, तो बुझाते बुझाते हो सकता है उसको पकड़ ले, उसको झटका नहीं मारे, अर्थिंग वगैरह नहीं किया हुआ, तो वो सब कुछ कंडीशंस है। तो उस कंडीशन में आप सी ओ टू वाटर वाला फायर एक्सटिंग्विशर का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। रेगुलेशन क्या कहता है? रेगुलेशन कहता है कि आप सोडा वाटर का भी इस्तेमाल नहीं कर सकते, ठीक है। सोडा वाटर के बारे में बताए थे, बाइकार्बोनेट होता है और उसमें सल्फ्यूरिक एसिड रहता है, दोनों आपस में मिक्स करने के बाद कार्बन डाइऑक्साइड का झाग निकलता है। तो सोडा एसिड टाइप का या सोडा वाटर टाइप का, इसको एसिड कहिए वाटर कहिए, दोनों बात बराबर है। इस कंडीशन में भी आप इसको इलेक्ट्रिकल आग में इस्तेमाल नहीं कर सकते, इलेक्ट्रिसिटी वाला आग में इस्तेमाल नहीं कर सकते। इसी तरह से एक फॉर्म टाइप फायर एक्सटिंग्विशर होता है जिसमें झाग निकलता है, जैसे साबुन लगाते हैं या फेस वॉश लगाते हैं चेहरा पे तो जैसे झाग निकलता है बिल्कुल ऐसा ही झाग निकलता है फॉर्म टाइप फायर एक्सटिंग्विशर में। इसका भी इस्तेमाल इलेक्ट्रिकल फायर के लिए वर्जित है, अबेंडेंट है। कारण क्यों कि इनमें से जब आप आग को बुझाते हैं तो ये आग, अ, बेसिकली गुड कंडक्टर हो जाता है, सप्लाई करता है, यानी कि जो आग है अगर उसमें इलेक्ट्रिसिटी है तो वही इलेक्ट्रिसिटी पूरा एक लूप बना लेता है और इसके कारण आदमी को झटका लग जाता है, चोट लग सकता है, ठीक है। चलिए प्रीवियस क्लास में हम लोग बताए थे, चैट में कमेंट करके बताइएगा ऑलराउंडर फायर एक्सटिंग्विशर कौन सा है। ऑलराउंडर फायर एक्सटिंग्विशर कौन कौन सा है, हम आप लोगों को प्रीवियस क्लास में पढ़ाए थे, अगर आप नहीं देखे हैं तो ध्यान से एक बार देख लीजिएगा। ऑलराउंडर फायर एक्सटिंग्विशर का नाम बताइएगा कमेंट सेक्शन में कौन कौन सा है। चलिए हिंट दे देते हैं, तीन को हम लोग ऑलराउंडर मानते हैं फायर एक्सटिंग्विशर को, है ना। तीनों का नाम बताइएगा जिसको आप किसी भी फायर में इस्तेमाल कर सकते हैं। ए टाइप का फायर हो, बी टाइप का फायर हो, सी टाइप का फायर हो, डी टाइप का फायर हो, ई टाइप का फायर हो। ये माइनिंग का सेक्शन में होता है, हालांकि अगर दूसरा ब्रांचेज में जाए तो एक के टाइप का फायर भी होता है, लेकिन हम माइनिंग का लिहाज से बात कर रहे हैं तो के टाइप को अभी इग्नोर कीजिएगा। अभी माइनिंग वाला देखिएगा कि माइनिंग का लिहाज से आग का पांच क्लासिफिकेशन है, पांचों में कौन सा फायर एक्सटिंग्विशर को इस्तेमाल किया जा सकता है, ऐसा तीन है, तीनों का नाम कमेंट में बताइएगा। चलिए सबसे पहले बोला गया है कि व्हेन फॉरमैन और ओवरमैन असिस्टेंट मैनेजर नोटिस, अगर कभी ऐसा इंडिकेशन दिखता है, कभी भी आग का इंडिकेशन दिखेगा तो पहले क्या करेगा, इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन कट करेगा डिस्ट्रिक्ट का, चूँकि अंडरग्राउंड माइंस की बात कर रहे हैं मैं। उसके बाद माइंस मैनेजर को इन्फॉर्म करेगा, असिस्टेंट मैनेजर हो, फॉरमैन हो और ये तीनों। और माइन मैनेजर का बेसिकली इसके बाद क्या काम होता है समझते हैं। देखिए मान लीजिए ऐसा एक माइनिंग सरदार है, वो कहीं पे देखा कि आग लग गया है कोई डिस्ट्रिक्ट में, तो वो क्या करेगा, वो ओवरमैन को या फॉरमैन को खबर कर देगा कि यहाँ पे आग लगा हुआ है। और माइनिंग सरदार या ओवरमैन भी चाहेगा तो इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन को कट करेगा या करवा देगा और वहाँ से आदमी को बाहर निकालेगा, फेंसिंग वेंसिंग करवा देगा। उसके बाद माइन मैनेजर को खबर करेगा ओवरमैन, ठीक है, ओवरमैन, फॉरमैन या असिस्टेंट मैनेजर माइन मैनेजर को खबर करेगा। अब माइंस का मैनेजर फायर ब्रिगेड वाला को कॉल करेगा, रेस्क्यू टीम को कॉल करेगा, लोकल पुलिस अथॉरिटी को कॉल करेगा और अपना सूचना, इसका सूचना, आग वाग लगा इसका सूचना रीजनल इंस्पेक्टर को देगा, ठीक है। तो ये सब का सब काम माइंस मैनेजर का होता है, ठीक है। अगर आप चाहेगा माइंस मैनेजर तो काम को डिवाइड कर सकता है अपना बर्डन को कम करने के लिए। हो सकता है ओवरमैन को बोलेगा कि फ़ोन लगाइए थानेदार को, बता दीजिए ऐसे सब बात है। पुलिस वाला को क्यों बुलाया जाता है लोकल पुलिस अथॉरिटी को? देखिए ऐसा है कि माइंस में कभी अगर कोई भी दुर्घटना होता है तो वो दुर्घटना कभी कभी बवाल में बदल जाता है, है ना। कभी कभी क्या है कि मान लीजिए माइंस में दुर्घटना हुआ तो दुर्घटना होने के बाद बहुत सारा पर्सन को बताया जाता है। किसको किसको बताया जाता है समझाते हैं आपको। पुलिस को बताया जाएगा, लोकल पुलिस अथॉरिटी को, सी I R I साहब को इन्फॉर्म किया जाएगा, डी एम साहब को इन्फॉर्म किया जाएगा, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट साहब को इन्फॉर्म किया जाएगा, कंपनसेशन अथॉरिटी को भी इन्फॉर्म किया जाएगा ताकि वो आके अपना जांच करे, मुआवजा वगैरह सब तैयार रखे देने के लिए, ठीक है। इसके बाद आपको यूनियन लीडर को, यानी ट्रेड यूनियन के जो लीडर होते हैं उनको बताना मैंडेटरी हो जाता है, ठीक है। रेस्क्यू पर्सन को बताना मैंडेटरी हो जाता है, रेस्क्यू पर्सन को बुलाना मैंडेटरी हो जाता है। तो इन लोगों को मैंडेटरी होता है किसी माइंस में अगर कोई दुर्घटना हो तो बताया जाए या बुलाया जाए, ठीक है। देखिए पहले का एक टाइम हुआ करता था नाइनटीन एटीज़ में ये लिखा हुआ है, ओवरमैन, सॉरी ओवरमैन कह रहे हैं, डीजे देशमुख का जो वॉल्यूम टू है वो नाइनटीन एटीज़ के आसपास में लिखा हुआ है। तो नाइनटीन एटीज़ का एक बार टाइम को कल्पना कीजिए, तो उस टाइम एक तेल का प्रयोग किया जाता था, तेल का नाम था इकलप्टस तेल। इकलप्टस तेल, ये तेल क्या है, बड़ा गंदा तेल था सर, बड़ा गंदा तेल था। ऐसा तेल था कि अगर आप अपना मोहल्ला में रह रहे हैं, एक गिलास तेल को मोहल्ला का नाली में डाल देते तो पूरा मोहल्ला बहुत गंदा महकता। यही वाला तेल का इस्तेमाल करते हैं माइंस में। जब कभी माइंस में इंडिकेशन मिलता है फायर का, तो क्या होता है, माइंस का जो रिटर्न साइड है उसमें सॉरी इंटेक रास्ते में, इंटेक रास्ते में हम लोग क्या करते हैं, इकलप्टस तेल को छींट देते हैं। इकलप्टस तेल को क्या करते हैं, छींट देते हैं। आप इसको छींटने के लिए बहुत सारे चीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं, या तो स्प्रे कर दीजिए या तो इसको किसी भी तरीके से छींट दीजिए। पिलर में थोड़ा सा छींट दिए, थोड़ा ज़मीन में छींट दिए, थोड़ा ऊपर छींट दिए, थोड़ा अगल बगल में छींट दिए।
इक्लिप्टस तेल में आग नहीं लगता है, तो आपको टेंशन नहीं लेना है कि इसमें आग लगेगा तो आग बढ़ेगा, नहीं। और जैसे हम इसको छींटेंगे ना, इसका खासियत ये होता है कि विद इन फ्यू मिनट ये पूरा का पूरा माइंस में फैल जाएगा इसका स्मेल। बड़ा गंदा टाइप का स्मेल होता है सर। तो इक्लिप्टस तेल का स्मेल इसलिए इस्तेमाल किया जाता था कि मान लीजिए ऐसा कोई रिटर्न साइड में बंदा खड़ा है, काम कर रहा है, अब उसको जानकारी हम नहीं दे पा रहे, कोई ऐसा आग लग गया जिसके कारण मेरा इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन फेलियर हो गया, मान लीजिए टेलीफोन का तार ही टूट गया, तो क्या होगा, हम हल्ला करेंगे, जोर जोर से चिल्लाएंगे, आवाज़ जाएगा नहीं जाएगा। तो हमको क्या करना पड़ेगा, इक्लिप्टस तेल को अगर हम छींट देते हैं, इंटेक रास्ता में इधर उधर छींट देते हैं, तो उसी जो इक्लिप्टस तेल का स्मेल है वो स्मेल रिटर्न साइड में कोई बंदा खड़ा है, डिस्ट्रिक्ट में कोई बंदा खड़ा है, कोई अब सेक्शन में खड़ा है, कोई कहीं पर है, माइंस का कोई भी कोना में है, उसका स्मेल उस तक पहुंच जाएगा। और जैसे वो स्मेल सूंघेगा वो समझ जाएगा कि भैया माइंस में कहीं ना कहीं लगा है आग, आप जान बचाओ और भागो, ठीक है। रेस्क्यूअर निकालेगा, तोड़ेगा, नाक में डालेगा, भागेगा वहां से, ठीक है। तो ये इस्तेमाल किया जाता था, अभी भी एक माइंस में इस्तेमाल किया जाता है, नाइनटीन एटीज़ में लगभग बहुत सारे माइंस में इस्तेमाल होता था। लेकिन एक माइंस है के जी एफ, के जी एफ के बारे में तो हमको लगता है एक वीडियो बनाना पड़ेगा यार। के जी एफ में अलग ही लेवल पे सब काम चलता है, ठीक है। तो के जी एफ एक माइंस है जहाँ पे अभी भी इस इक्लिप्टस तेल का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। <clears throat> चलिए इसके बाद बोला गया है इनिशियल स्टेज में अगर हम चाहते हैं कि आग को, अ, पकड़ लें तो इसको समझते हैं। जैसे मान लीजिए ऐसा है कि कोई रेलवे स्टेशन में आप गए होंगे तो वहाँ पे देखे होंगे कि खूब बाल्टी रहता है, लाल कलर का बाल्टी है ना, लाल कलर का बाल्टी में बालू भरा रहता है और उस पर लिखा रहता है फायर, ठीक है, उसके आसपास में। तो बहुत सारा आदमी क्या करता है, पान खा के उसमें थूकता है और उसको ऐसा लगता है कि थूकने के लिए रखा हुआ है। देखो थूकने के लिए नहीं रखा हुआ है, वो जो बालू है, सैंड है, वो इसलिए रखा हुआ है कि कभी भी अगर आग लग जाए, ए टाइप का फायर हो जाए जनरली, कभी भी आग लग जाए बेल्ट कन्वेयर में, कोयला में, छोटा मोटा कोई चीज़ में, तो फटाक से जो अनपढ़ आदमी है जिसको फायर एक्सटिंग्विशर नहीं बुझाता ही नहीं बुझाता है, CO type, foam type, water type क्या होता है, लन फन कुछ नहीं बुझाता, उसको बस बुझाता है कि आग है, इनिशियल स्टेज में है, बल्टिया से बस आज्ञा में बस जो बालू है उसको फेंक देना, उझल देना। तो इसीलिए हम लोग ऐसा बाल्टी रखते हैं लाल कलर का। लाल कलर इसलिए रखते हैं ताकि बहुत आराम से दिखाई दे। विबग्योर के बारे में आप पढ़े होंगे अगर आप ट्वेल्थ क्लास किए हुए हैं तो, है ना, रेड का जब बहुत दूर से दिखाई देता है, तो लाल कलर में रहता है तो आदमी का नज़र जाता है फटाक से। कोई भी पढ़ा, पढ़ा लिखा आदमी नहीं है, गवार आदमी है, है ना, गवार कहने का मतलब वो नहीं है, ठीक है। तो आप वो आदमी क्या करेगा, फटाक से बाल्टी उठाएगा, जहां आग लगा हुआ है इनिशियल स्टेज में, फटाक से आ गया बाल्टी से बालू फेंक देगा, या फिर अगर आसपास में बालू है या मिट्टी है तो मिट्टी को मारना शुरू कर देगा, ठीक है। इससे क्या होता है, इससे आग बुताया जा सकता है। यही वाला मेथड का इस्तेमाल किया जाता है ब्लैंकेटिंग।
ब्लैंकेटिंग द फ्लोर, ये क्या चीज़ है समझते हैं। देखो कहीं पे अगर सब्सिडांस एरिया है, ठीक है, सब्सिडांस एरिया है माने ऐसा है सरफेस में सब्सिडांस हो गया है, अब वहाँ से हवा जा रहा है माइंस में, ठीक है, कहीं पर मान लीजिए सरफेस में सब्सिडांस हो गया है और वहाँ से हवा जा रहा है माइंस में, तो उस सरफेस को हमको क्लोज करना पड़ता है, बंद करना पड़ता है। नहीं करेंगे तो क्या होगा भैया, आग लगते लगते ऊपर तक पहुँच जाएगा, आग बहुत जल्दी फैलेगा, ऊपर से जो हवा है बहुत जल्दी जल्दी जाएगा अंदर। तो हम लोग क्या करते हैं, ब्लैंकेटिंग करते हैं। ब्लैंकेटिंग का मतलब क्या होता है, बालू का या इनकम्बस्टेबल डस्ट का एक लेयर बिछा देते हैं ऊपर में, तीन मीटर मोटा लेयर कम से कम बिछाते हैं, ठीक है। इससे क्या होगा, वो जो क्रैक है वो पैक हो जाता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ध्यान रखिएगा, तीन मीटर मोटा लेयर बिछाते हैं ब्लैंकेटिंग करने के लिए सब्सिडांस एरिया में आग से बचने के लिए, ठीक। देन आगे बोला गया है कि the floor should be tackled only from intake side. इसका क्या मतलब हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि भैया अगर आग बुझाना है, जो रेस्क्यू टीम आएगा ना, रेस्क्यू टीम आ गया या फायर ब्रिगेड वाला आदमी आ गया, तो ऐसा नहीं कि रिटर्न साइड से घुस जाएगा, नहीं। कभी भी अगर आग बुझाना है तो हमेशा और हमेशा हमेशा से हमेशा इंटेक रास्ता से ही उसको घुसना पड़ेगा, इंटेक रास्ता से ही घुसना पड़ेगा आग को बुझाने के लिए। अब यहाँ पे दो टर्म आता है, हम प्रीवियस क्लास में भी समझाए हैं आपको, अभी भी समझाते हैं। अगर आप डीजे देशमुख पढ़ते हैं तो वहाँ पे जेडीएमएस नाम का कुछ आपको दिखेगा, तो आप कभी भी उसको ऐसे काट के डीजीएमएस मत लिखिएगा, दोनों में जमीन और आसमान का अंतर हो जाता है। समझाते हैं आपको। जेडीएमएस अगर शब्द लिखा है तो वो गलती से नहीं लिखा गया है, वो स्पेलिंग मिस्टेक या प्रिंटिंग मिस्टेक नहीं है, उसका एक मतलब है। क्या मतलब है? Joint directorate of mines safety, joint directorate of mines safety, ठीक है। और डीजीएमएस का मतलब तो आपको पता ही होगा यार, हाँ, directorate general of mine safety. तो जॉइंट डायरेक्टर एक अलग पोस्ट होता है सर, और डीजीएमएस का जो directorate general of mine safety एक अलग पोस्ट होता है। पहले जब अस्सी का दशक चलता था तो जॉइंट डायरेक्टर जो है वो रीजनल इंस्पेक्टर को ही बोला जाता था, है ना। बीच में एक दौर आया जब रीजनल इंस्पेक्टर अलग से एक पोस्ट बना दिया गया, उसके बाद जॉइंट डायरेक्टर का पोस्ट बना दिया गया, फिर आपको सब सब हटा के अभी तो डायरेक्टर लोग का पोस्ट बना दिया गया। और डीजीएमएस आपका सीआई के बारे में बताता है, ठीक है। तो कहीं भी अगर आपका बुक में जेडीएमएस लिखा है मतलब रीजनल इंस्पेक्टर को रिप्रेजेंट कर रहा है, डीजीएमएस लिखा है मतलब चीफ इंस्पेक्टर को रिप्रेजेंट कर रहा है। इस चीज को दिमाग में रख लीजिएगा और इसी हिसाब से आप बुक को पढ़िएगा, आपको मिलेगा ये सब शब्द, ठीक है। तो हम क्या बता रहे थे कि आग को हमेशा इंटेक साइड से ही कवर किया जाता है, इंटेक साइड से ही टैकल किया जाता है, ठीक है। चलिए उसके बाद अगर यहाँ पे एक बोला गया है कि सोडा है, वाटर है, फॉर्म है, इसमें इलेक्ट्रिकल फायर अगर है कहीं पे तो इन टाइप का फायर एक्सटिंग्विशर का इस्तेमाल आप नहीं कर सकते हैं, हम आपको बता चुके हैं अभी। सोडा टाइप का, वाटर टाइप का, फोम टाइप का ध्यान रखिएगा। सोडा टाइप का और वाटर टाइप का ये आपका सॉरी सोडा टाइप का, फॉर्म टाइप का रेगुलेशन में लिखा हुआ है, वाटर टाइप का नहीं लिखा है, लेकिन वाटर को भी ऐड कर लीजिएगा। आगे जब आप पढ़िएगा तो वाटर भी आपको मिलेगा। तीन प्रकार का फायर एक्सटिंग्विशर का इस्तेमाल आप नहीं कर सकते हैं इलेक्ट्रिकल फायर में, ध्यान रखिएगा, सोडा, वाटर, फॉर्म।
अब आते हैं डिगिंग आउट। डिगिंग आउट क्या होता है? मान लीजिए ऐसा है कि ये आपका गैलरी है, ठीक है, गैलरी में ज़मीन के नीचे इस जगह पे पूरा पूरी आग लग गया है, तो आप क्या कर सकते हैं, पहला तो हम आग बुझाने का कोशिश करेंगे, आग बुझाएंगे फायर एक्सटिंग्विशर से, बालू मार के, है ना। शुरू शुरू में हम क्या करते हैं, बालू फेंक के या मिट्टी फेंक के बुझाने की कोशिश करते हैं। अगर आग फैल गया तो फिर हम फायर एक्सटिंग्विशर का इस्तेमाल करते हैं। अगर उससे कंट्रोल में नहीं आया फिर रेस्क्यू टीम ही आग बुझाएगा, फायर ब्रिगेड वाला ही आग बुझाएगा। अगर उसके बाद भी कंट्रोल में नहीं आ पाता है तो उस कंडीशन में डिगिंग किया जाता है। डिगिंग का मतलब होता है खोदना। तो जो वहाँ पे आग वाला पोर्शन है उसको किसी भी तरीके से खोद के उस जगह से निकाल दिया जाएगा। यानी जिसमें आग लगा हुआ है वो लोग उठाएंगे आग को और आग को उठा के कहीं पे बाहर में, माइंस के बाहर में सेफ एरिया में हम लोग उसको फेंक देंगे, ठीक है। तो इससे क्या होगा, इससे जो आग है वो आग को ही हम वहाँ से निकाल लेंगे तो खतरा नहीं रहेगा, फिर आग फैलेगा नहीं, ठीक। तो ऐसा हम कब कर सकते हैं, डिगिंग आउट कब हो सकता है सर? जब इजीली एक्सेसिबल हो, ऐसा जगह हो जहाँ हम आराम से पहुँच सकते हो। अगर रास्ता में बहुत सारा चीज़ गिर गया है, मान लीजिए गैलरी है, गैलरी में यहाँ पे पूरा रूफ गिर गया है, पूरा जाम हो गया, तो कैसे जाएंगे फिर आदमी, आदमी तो नहीं जा सकता। तो उस कंडीशन में डिगिंग आउट नहीं हो पाएगा। लेकिन अगर यहाँ पे मशीनरी जा सकता है तभी डिगिंग आउट हो सकता है। डिगिंग आउट पॉसिबल तभी होगा जब पहला एक्सेसिबल होगा, एक छोटा सा एरिया में लोकलाइज्ड होगा। मतलब ऐसा है कि एक छोटा सा पर्टिकुलर एरिया में आग लगा है, ऐसा नहीं कि पूरा का पूरा आधा इंटेक रास्ता में सौ डेढ़ सौ मीटर का रास्ता में आग लगा हुआ है, तब फिर मुश्किल हो जाएगा सर, तब आपको वो छोड़ना पड़ेगा। फिर एक ही उपाय बचेगा, या तो माइंस को बंद कर दीजिए या पानी से डुबा दीजिए, वो बताएंगे आगे, ठीक है। इसके बाद बोला कि हाँ, स्मॉल एक्सेसिबल जहाँ पे आग होगा उसको हम लोग ब्लैंकेटिंग करके कवर कर देंगे। जैसे अर्थ में यानी कि मिट्टी है, सॉइल है, इससे क्या कर सकते हैं, इसके ऊपर में डाल के एक लेयर बना देंगे और इससे आग बुझ जाएगा, ठीक है। पहला तो प्रोसेस हो गया कि डिगिंग आउट पॉसिबल है जब एक्सेसिबल है, छोटा सा एरिया में आग फैला हुआ है, ठीक है, और हम लोग उसको बुझा कैसे सकते हैं, ठीक। सबसे पहले तो डिगिंग कर सकते हैं या फिर उसको हम लोग ऑक्सीजन का सप्लाई रोकने के लिए ब्लैंकेटिंग कर सकते हैं। दूसरा है कि अगर नहीं पहुंच सकते वहाँ पे, ठीक, नहीं पहुंच सकते हैं तब हम क्या करेंगे। तो अगर हम नहीं पहुंच सकते हैं या आग पे काबू नहीं पा रहे हैं तो मेरा पास तीन ठो उपाय बचता है। पहला तो है सीलिंग ऑफ द एरिया, मतलब उस पर्टिकुलर एरिया को हम सील कर देंगे, जिसके कारण वहाँ ऑक्सीजन सप्लाई बंद हो जाएगा और आग धीरे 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 बुझ जाएगा। दूसरा तरीका क्या है, दूसरा तरीका है ड्रॉइंग द फायर, माने जहाँ पे आग लगा हुआ है उस पोर्शन में पानी भेजेंगे और उस पोर्शन को डुबा देंगे, उस पर्टिकुलर सेक्शन को या चाहे तो पूरा माइंस को हम डुबा देंगे। इसको हम लोग बोलते हैं इंटेंशनल फ्लडिंग। क्या कहते हैं? Intentional flooding. ऐसा शब्द आपको रेगुलेशन में दिखाई देगा, इसके बारे में हम हल्का फुल्का आपको बता देते हैं अभी।
देखो इंटेंशनल फ्लडिंग किया जाता है माइंस में, जब कभी माइंस में आग लग जाता है तब कर सकते हैं, या फिर अगर हम कोयला निकाल रहे हैं, मान लीजिए ऐसा है कि डेवलपमेंट कर लिए, मैं हम एक कंपनी है, मेरे पास आप डेवलपमेंट करने के बाद डिप्लरिंग करना चाह रहे हैं, लेकिन मेरे पास पैसा नहीं है। डिप्लरिंग करने के लिए ज़्यादा खर्चा करना पड़ता है, मैन पावर ज़्यादा चाहिए, एक्सपीरियंस आदमी चाहिए, बालू ज़्यादा चाहिए, आपको मटेरियल बनाना पड़ता है, टंकी बनाना पड़ता है, बंकर बनाना पड़ता है, बहुत सारा पाइप वाइप बिछाना पड़ता है, तो खर्चा होता है सर। डेवलपमेंट स्टेज में कोयला का एक्सट्रैक्शन रेशियो कम होता है 35% के आसपास में, लेकिन डिप्लरिंग में आप 65% तक नॉर्मली जाते हैं, ठीक है। तो डिप्लरिंग में रेट ऑफ एक्सट्रैक्शन बहुत ज़्यादा है, परसेंटेज ऑफ एक्सट्रैक्शन बहुत ज़्यादा है, लेकिन आपके पास तो भैया पैसा नहीं है, पैसा नहीं है तो माइंस कैसे चलेगा, नहीं चलेगा। तो आप क्या कर सकते हैं, आपके पास आज पैसा नहीं है, एक साल बाद होगा, छः महीना बाद होगा, आप लोन के लिए अप्लाई किए हैं या कहीं कहीं से पेमेंट फंसा हुआ है, कोई कोई कंपनी है जो दबा के पैसा बैठा है, अभी दे नहीं रहा पैसा, तो आज नहीं तो कल वो पैसा देगा, तो उतना दिन तो आप माइंस को खुला नहीं छोड़ेंगे सर। अगर उतना दिन खुला छोड़ेंगे तो माइंस में तो आग लग जाएगा, तो फिर आपका कोयला बर्बाद हो जाएगा, फिर सब कोयला गया तेलंडी में, तो फिर क्या कीजिएगा आप। तो इसीलिए आप इंटेंशनल फ्लडिंग का इस्तेमाल कर सकते हैं। इंटेंशनल फ्लडिंग क्या होता है, माइंस में आप पर्टिकुलर पैनल को या पूरा का पूरा माइंस को डुबाने का व्यवस्था करते हैं। डुबा देंगे तो क्या होगा, देखिए अगर माइंस को डुबा देंगे ना तो तीन चीज नहीं होगा। सबसे पहला है तो स्पॉन्टेनियस हीटिंग नहीं होगा, स्पॉन्टेनियस हीटिंग मतलब आग नहीं फैलेगा, ठीक है। दूसरा क्या है, दूसरा मीथेन गैस जो निकलता है भैया, मीथेन गैस का जो निकासी है, निकलता है हल्का हल्का करके, वो बहुत कम हो जाएगा, मिनिमाइज होगा, डी मिनिमाइज हो जाएगा, ठीक है। और तीसरा जो सबसे बड़ा फैक्टर है वो है कोयला चोरी। देखिए हम नाम नहीं लेंगे, लेकिन बहुत सारा ऐसा एरिया है, खासकर रूरल एरिया ऐसा होता है जहाँ पे कोयला चोरी बहुत ज़्यादा होता है। एक माइंस है, मान लीजिए माइंस का एक नियम तो ये होता है ना कि जितना भी रास्ता है उस रास्ता को आपको सील करना होता है, जब जहाँ से भी माइंस में घुसा जा सकता है कोयला, जब आप बंद कर रहे हैं माइंस को तब, ठीक है। तो आप पिलर को सील तो कर दिए, लेकिन आसपास का बहुत सारा आदमी लोग ऐसा है जो कोयला चोरी करना चाह रहा है, तो क्या करेगा, ये पिलरवा को तोड़ देगा। 40 सेंटीमीटर का होगा ज़्यादा से ज़्यादा, 1 मीटर का होगा ज़्यादा से ज़्यादा, उससे ज़्यादा होगा नहीं, तो फटाक से वो पिलर को तोड़ देगा और सब आदमी घुस जाएगा। बहुत ज़्यादा ऐसा एरिया देखा गया है, बहुत सारा ऐसा जगह देखा गया है, ऐसा माइंस देखा गया है जहाँ पे माइनिंग बंद हो चुका है और उस जगह पे धड़ल्ले से कोयला चोरी होता है। लोकल आदमी लोग होता है जनरली 100, 150, 200 का टीम में, और सब घुसता है कोयला में, माइंस में। अब माइंस में घुसने के बाद अब उसको भैया डेवलपमेंट क्या पढ़ा, वो तो पढ़ा लिखा है नहीं, पढ़ा लिखा रहता तो चोरी थोड़ी करता। 111 रेगुलेशन नंबर में पिलर का साइज क्या होना चाहिए, पिलर का एक्सट्रैक्शन रेडियो रेशियो कितना होना चाहिए, पिलर कितना छोड़ना है, रिब कितना छोड़ना है, उसको तो कुछ आइडिया नहीं है। उसको आइडिया इतना है कि कोयलवा को काटेंगे, बोरा में भरेंगे और छः सौ रुपया बोरा में बेचेंगे भट्टी में जाके। उसका दिमाग में पैसा घूम रहा है। और आप अगर साइकिल वाला को लोड करते हुए देखे होंगे या गाड़ी वाला को लोड करते हुए देखेंगे तो कम से कम दस से बारह बोरा लाद के ले जाता है। एक बोरा के आस मान के चलिए कि अगर एक बार ट्रिप में पूरा पूरी बारह सौ रुपया कमा रहा है, हज़ार बारह सौ रुपया, दिन भर में दो तीन ट्रिप मार रहा है तो दो हज़ार रुपया वो नाप लिया है। अब मस्त दारू वारू पिएगा, सुत जाएगा, पढ़ा लिखा आदमी तो है नहीं। तो ऐसा सिचुएशन होता है। अब क्या है सर, इसमें अक्सर देखा गया है, एक कोलियरी है, मैं नाम नहीं लूंगा, एरिया का नाम भी नहीं बताऊंगा, ऐसा हुआ है कि लोकल बस्ती वाला सब घुस गया माइनिंग करने के लिए और जैसे तैसे पिलर को काटा। अचानक से क्या हुआ, रूपफल हो गया। अब पिलर को काट रहा है, रूप पे वजन आ रहा है, कभी ना कभी तो गिरेगा। अचानक से रूपफल हुआ जिसमें से लगभग तीस प्लस आदमी का डेथ हो गया। At the time, at the time तीस प्लस आदमी का डेथ हो गया और बाकी आदमी जो बचा था वो वहां से भाग गया। ठीक है, भाग गया इसलिए क्योंकि वो सब बचाव में एक्चुअली होता ऐसा है, अगर मान लीजिए वो नहीं भागेगा या कोयला चोरी वाला बताएगा तो वहाँ का जो लोकल प्रशासन है, लोकल पुलिस अथॉरिटी है, वो क्या करेगा, वो उसको तंग करेगा या फिर कोयला चोरी करेगा तो भैया अरेस्ट करेगा ना, ले जाएगा कि तुम कोयला चोरी कर रहा था, तुम माइंस में कर क्या रहा था, हाँ, तुम कैसे देख लिया कि उसको मरा आदमी दब के, तो वो सब मैटर को दबा दिया जाता है। ठीक है, तीस प्लस आदमी मरा था, उस मैटर को दबा दिया गया था लोकल अथॉरिटी के द्वारा। इसलिए दबा दिया गया था क्योंकि अगर वो मैटर फैलता तो दिक्कत हो जाता, प्रशासन को भी दिक्कत हो जाता, और अगर उसका घर का रिश्तेदार, उसका जो भी रिलेटिव है, वो भी इसलिए नहीं बताता है कि वहाँ पे घुसा था कोयला चोरी करने के लिए, क्योंकि अगर वो बता दे, मान लीजिए ऐसा है कि मंगरू महतो नाम का एक आदमी है, ठीक है, उसका डेथ हो गया था कोयला चोरी करते करते, अगर उसका घर वाला बोल देगा कि मेरा घर का जो आदमी है वो कोयला चोरी कर रहा था, मर गया, तो उस कंडीशन में इसको क्या किया जाएगा, इसका एक जो रिकॉर्ड बनाया जाएगा उसमें लिखा जाएगा कि ये अवैध खनन में मारा गया। ठीक है, तो मंगरू महतो को चोर डिक्लेयर कर दिया गया है सरकारी कागज में। अब इसका जो लड़का बच्चा होगा कभी सरकारी नौकरी का फॉर्म भरेगा तो उसको बहुत समस्या होगा। ठीक है, तो ये सब समस्या होता है जिसके चलते उसका रिलेटिव या घर वाला भी ज़्यादा कुछ नहीं बोलता है और मैटर दब जाता है, ठंडा हो जाता है, लेकिन होता है बहुत धड़ल्ले से। तो इसीलिए इंटेंशनल फ्लडिंग किया जाता है। ध्यान रखिएगा, इंटेंशनल फ्लडिंग करने का जो सबसे बड़ा रीज़न है वो है कोयला चोरी। अब कोयला ही नहीं रहेगा, अब, अब मान लीजिए ऐसा इंटेंशनल फ्लडिंग में पूरा पूरे पानी से बाढ़ से डुबा दिया, अब चोरी का घटना एकदम रुक जाएगा। ठीक है, इसीलिए इंटेंशनल फ्लडिंग किया जाता है।
तो ध्यान रखिएगा, आग को बुझाने के लिए भी हम क्या कर सकते हैं, माइंस को डुबा सकते हैं या जो आग है उसको डुबा सकते हैं। इंटेंशनल फ्लडिंग का एक टाइप हो गया ये। तो जहाँ पे हम नहीं पहुँच सकते आग को बुझाने के लिए हम क्या करते हैं, या तो एरिया को हम सील ऑफ कर देंगे, या तो हम पानी से डुबा देंगे, या फिर इनर्ट गैस भर देंगे, ठीक है। इनर्ट गैस भर देंगे, कभी-कभी इनर्टाइजेशन बोलते हैं उसको, इनर्टाइजेशन। इनर्टाइजेशन क्या होता है, नाइट्रोजन और कार्बन डाइऑक्साइड का मिश्रण को मिला के माइंस में भेजा जाता है, जो आग जहाँ पे फैला हुआ है उसके बाद उस आग को बुझा दिया जाता है, ठीक है। चलिए सबसे पहले हम लोग पढ़ते हैं stopping of the area, sealing of the area. अब भैया अगर कोई माइंस ऐसा है जहाँ पे आग लगा हुआ है, कोई पैनल है एक तो जहाँ पे आग लगा हुआ है, ठीक है। चलिए एक प्रीवियस को क्लास में क्वेश्चन पूछे थे आप लोगों से और बोले थे कि कमेंट में बताइएगा, क्वेश्चन को हम फिर से रिपीट कर देना है, याद आ गया तो मेरे को। पैनल इनमें से कौन से मेथड में बना के काम किया जाता है, यानी इनमें से कौन से मेथड में अगर काम करना है तो पैनल बना बना के काम किया जाता है। ऑप्शन दे रहे आपको जो प्रीवियस क्लास में दिए थे same to same, board and pillar method, option number two है room and pillar method, option number three है बोथ, ऑप्शन नंबर फोर है long wall method and option number five है all of the above. Same to same यही वाला ऑप्शन हम प्रीवियस क्लास में दिए थे और बोले थे बताइएगा इनमें से कौन से मेथड में हम पैनल बना बना के काम करते हैं। तो बहुत कोई जो बताए थे वो बोथ बताए थे, बहुत कोई तो बोर्ड एंड पिलर बताए थे, है ना। तो ज़्यादातर का आंसर सी था, लेकिन सी गलत है आपका। लॉन्गवाल मेथड में भी पैनल बना बना के काम होता है। अगर लॉन्गवाल मेथड में हो रहा है काम तो पैनल बना बना के किया जाता है, इसीलिए इसका आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ द एबव. हालांकि लॉन्गवाल में जो पैनल होता है वो काफ़ी बड़ा बड़ा होता है, क्योंकि लॉन्गवाल में एक पर्टिकुलर फेस का साइज 60 से 200 मीटर के बीच होता है। अब 60 से 200 मीटर का अगर भैया फेस होगा तो एक पर्टिकुलर कोल ब्लॉक कितना होगा सोच सकते हैं, और ऐसे कर करके आप कितना पिलर छोड़ेंगे ऐसा सोच सकते हैं, और इसीलिए पैनल कितना बड़ा होगा ये भी आप सोच सकते हैं, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पे हो जाएगा ऑल ऑफ द एबव, यानी कि पैनल बना के इनमें से सभी मेथड में काम होता है, ठीक है। चलिए बहुत कोई बताए भी थे ऑल ऑफ द एबव, मतलब आप डीजी देश में बहुत डिटेल में पढ़ रहे हैं, अच्छी बात है। तो टॉपिक पे आते हैं सीलिंग ऑफ द एरिया, यानी माइंस में जो पर्टिकुलर एरिया है उसको सील कर देना, बंद कर देना भाई साहब। तो बंद करेंगे तो हमको क्या जरूरत पड़ेगा, स्टॉपिंग का। क्या जरूरत पड़ेगा, स्टॉपिंग का। देखो माइंस के अंदर ना कभी भी हम कौन हो दीवार बना देते हैं ना, एक तो मोटा दीवार बना देंगे, ठीक है, तो इसको हम क्या बोल देंगे, इसको बोल देंगे स्टॉपिंग। क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे स्टॉपिंग। इनटेक रास्ता रिटर्न रास्ता के बीच में दीवार बनाएंगे, स्टॉपिंग बोलेंगे। कोई पैनल के बीच में अगर मोटा सा दीवार बनाएंगे, स्टॉपिंग बोलेंगे, ठीक है। तो इसको क्या बोलेंगे, स्टॉपिंग। और स्टॉपिंग तीन तरह का होता है। कितना तरह का होता है, तीन तरह का होता है। Permanent stopping, emergency stopping, sometimes it is called temporary stopping, और एक हो गया आपका प्रीपरेटरी स्टॉपिंग। तीन तरह का स्टॉपिंग होता है, प्रीपरेटरी स्टॉपिंग, इमरजेंसी स्टॉपिंग जिसको टेम्प्रेरी स्टॉपिंग भी कहते हैं, और परमानेंट स्टॉपिंग। अब आप सुनेंगे कि आइसोलेशन स्टॉपिंग तो हम सुने हैं, तो इसमें है ये नहीं है। आइसोलेशन स्टॉपिंग ये दोनों से बन सकता है, तीनों से बन सकता है, ठीक है। पर प्रिपरेटरी में जनरली हम लोग बनाते हैं और प्रिपरेटरी को ही आइसोलेशन स्टॉपिंग कहते हैं, लेकिन बनाया तीनों में जा सकता है। बाकी धीरे धीरे हम समझाते हैं आपको, ठीक। चलिए, तो आग जहाँ पे आप सील कंट्रोल नहीं कर सकते उसको हम सील कर देते हैं, सीलिंग ऑफ द एरिया, या फिर पैनल में जब आप काम करते हो उसके बाद आप सील कर देते हैं। सबसे पहले आते हैं प्रीपरेटरी स्टॉपिंग। तो जैसे कि नाम से ही लिखा हुआ है, प्री प्लस पेट्री स्टॉपिंग, मतलब बहुत पहले ही हमको बना के रखना पड़ता है, प्रिपेयर करके रखना पड़ता है, प्रिपेयर करके रखना पड़ता है, इसीलिए हम लोग इसको बोलते हैं प्रीपेटरी स्टॉपिंग। तो ये आधा बना के रखा जाता है, आधा खोल के रखा जाता है। मतलब ये हुआ कि आधा काम आप करके रखेंगे और जब कभी आपको बंद करना रहेगा, जो थोड़ा सा बहुत काम बचा हुआ है उसको आप निपटा देंगे, ठीक है। कैसे? Preparatory stopping are partially constructed in the main entries leading to a district generally before deplaring is taken. जब कभी भी डिप्लरिंग किया जाता है उससे पहले, डिप्लरिंग करने से पहले हम क्या करते हैं, जो मेन एंट्री है किसी पैनल का, माना लीजिए ऐसा है कि एक ठो पैनल है भैया, हम लोग जानते हैं एक पैनल में कम से कम दो ठो क्या होना चाहिए, इंटेक, इंटेक होना चाहिए, और एक ठो क्या होता है, रिटर्न रास्ता होता है। तो जो पैनल में एंट्रीज है, यानी कि इंटेक रास्ता है या रिटर्न रास्ता है, उसमें आप क्या करते हैं, प्रीपरेटरी स्टॉपिंग बना के रखते हैं, ठीक है। प्रीपरेटरी स्टॉपिंग बना के रखते हैं, इसमें आप बनाते हैं, मान लीजिए तीन गो चार गो दरवाज़ा था तो दो ठो आप बना दिए, एक ठो दो ठो छोड़ दिए, है ना। तो उसी को बोलते हैं प्रीपरेटरी स्टॉपिंग। प्रीपरेटरी स्टॉपिंग के लिए आप आयरन डोर का इस्तेमाल करते हैं, जो कि बाद में निकाल दिया जाता है और स्टॉपिंग के पीछे रख देते हैं हम लोग, या फिर उसको हम लोग हटा देते हैं, हिंज को भी निकाल लेते हैं। हिंग्स को भी, हिंग्स क्या होता है सर, कुंडी होता है ना, कड़ी होता है ना, दरवाज़ा आप लगाइएगा तो दीवार में आपको एक तो कड़ी टाइप का लगाना पड़ेगा। जो दीवार होता है ना, दीवार में ऐसे कड़ी लगता है, ठीक है, इसी को क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं हिंग्स, इंग्लिश में हिंग्स बोलते हैं, हिंदी में हम लोग कड़ी बोलते हैं, ठीक है। तो कभी भी दरवाज़ा वगैरह भी लगाया जा रहा है तो दरवाज़ा को उखाड़ के आप प्रीपरेटरी स्टॉपिंग लगाएंगे, ठीक है, है ना। उसके बाद बोला गया इमरजेंसी कंडीशन में, जैसे कि फायर लगा हुआ है माइंस में, या फिर फर्स्ट डिग्री सेकंड डिग्री का अगर माइंस है या थर्ड डिग्री का माइंस है, चलिए इसको समझाते हैं सिंपल भाषा में, समझते हैं। ऐसा है कि वन डिग्री का माइंस है या नॉन फायरी सिम है, तो उस कंडीशन में हम क्या करते हैं, उस कंडीशन में जो बना रहे हैं स्टॉपिंग उसका मोटाई आपका जनरली वन मीटर होता है, ठीक है, वन डिग्री टू डिग्री और फायरी सिम में वन मीटर आपका स्टॉपिंग का मोटाई होता है। अगर इसको एक्सप्लोजन प्रूफ कह देंगे तो अलग ही हो जाएगा, वो अलग मैटर है। लेकिन अगर थ्री डिग्री का माइंस है, ठीक है, तो उस कंडीशन में उसका जो मोटाई होता है वो हम एक्सप्लोजन प्रूफ बनाते हैं। एक्सप्लोजन प्रूफ भी समझाते हैं आपको, समझिएगा इसको, ऐसा समझिएगा।
कभी भी अगर आग लगा हुआ है आइसोलेशन स्टॉपिंग में, तो उस कंडीशन में अगर वन डिग्री या टू डिग्री का माइंस है, ठीक है, तो उस कंडीशन में जो मिनिमम थिकनेस होगा वो एक मीटर होता है। लेकिन जब कभी भी पैनल के पीछे में दो परसेंट या उससे ज़्यादा मीथेन गैस है तो आइसोलेशन स्टॉपिंग जो होगा वो आपका एक्सप्लोजन प्रूफ बनाया जाएगा। अब आइसोलेशन स्टॉपिंग क्या होता है इसको समझते हैं। देखो ऐसा है कि एक तो पैनल है भैया, एक पैनल में आपका दो इंटेक रास्ता था, एक रिटर्न रास्ता था। अब आप क्या करेंगे, दोनों इंटेक रास्ता को आप आइसोलेशन स्टॉपिंग में कन्वर्ट करना चाह रहे हैं। तो आइसोलेशन स्टॉपिंग बेसिकली क्या होता है, एक दीवार है और इस दीवार में आपका दो ठो पाइप पार कर दिए हैं, है ना। एक ठो आप वाटर सील कहते हैं और एक आपका वेंटिलेशन नॉर्मल एयर को लेने के लिए, सैंपल लेने के लिए इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो ये एक दीवार वाला भी हो सकता है, दो दीवार वाला भी हो सकता है। तो इसको आप बोलते हैं आइसोलेशन स्टॉपिंग, ठीक है। पीछे का आपका नज़र रखना पड़ता है, पीछे का सैंपल लेना पड़ता है, यानी दीवार के पीछे क्या हो रहा है आप घुस के तो देखिएगा नहीं, तो उस कंडीशन में उसके अंदर का सैंपल आप इस पाइप के जरिए लेते हैं, ठीक है। तो इसको बोलते हैं आइसोलेशन स्टॉपिंग। या तो आप सिंगल वाल वाला बना सकते हैं या फिर डबल वाल वाला भी बना सकते हैं, है ना, डबल वाल वाला भी आप बना सकते हैं। चलिए अब समझते हैं इसको पूरा और डिटेल में फोटो के जरिए। जब तक फोटो नहीं देखेगा तब तक क्लियर नहीं होगा। देखिए यह फोटो, ऊपर में है सैम्पलिंग पाइप, नीचे में है वाटर सील। वाटर सील का क्या काम है, सैम्पलिंग पाइप का क्या काम है, दिवालिया का काम है, समझते हैं। ये जो दीवार देख रहे हैं आप, ये दीवार का मोटाई है एक मीटर और यहाँ पे सिंगल दीवार लगा हुआ है, कर मतलब ये है कि इसके पीछे आप एक्सप्लोजन प्रूफ नहीं है। क्या नहीं है ये, एक्सप्लोजन प्रूफ दीवार नहीं है, ठीक है, है ना, एक्सप्लोजन प्रूफ दीवार नहीं है। तो ये जो दीवार है ना, इस पे दो ठो पाइप पार किया रहेगा, एक ऊपर में एक ठो नीचे में। ऊपर वाला जो पाइप रहेगा उसको बोलेंगे सैम्पलिंग पाइप और नीचे वाला जो पाइप रहेगा इसको बोलेंगे वाटर सील। वाटर सील देखिएगा आगे चल के कुछ ऐसा टेढ़ा रहता है, ऐसा ऐसा, और नीचे पानी में डुबा के रखा जाता है। कारण ऐसा, कारण क्या है, देखो कुछ गैस भारी होती है, कुछ गैस हल्की होती है। सी एच फोर भैया हल्का होता है, सी ओ टू भारी होता है, ठीक। तो कुछ गैस तो गैस तो नीचे बैठा रहेगा, कुछ गैस ऊपर रहेगा। तो ऊपर वाला में हम लोग जो जो गैस हल्का हल्का है उसका सैंपल ले लिए, और नीचे वाला में जो वाटर सील है इसमें पानी का भी थोड़ा आ जाता है मात्रा, उसको भी ले लेते हैं, और जो सैंपल है उसको भी कलेक्ट कर लेते हैं, उसको जांच करते हैं, क्योंकि कुछ कुछ गैस जो है पानी बहुत बढ़िया से घुल जाता है। जैसे Black Diamond का बात करेंगे, Black Diamond क्या है भैया, पानी बहुत अच्छा से घुल जाएगा, हंड्रेड परसेंट घुल जाएगा, ठीक है। स्टिंग डैम का बात करेंगे, पनिया में चिपका रहेगा। तो ये सब भी हम लोग सैंपल इसीलिए नीचे से लेते हैं और ऊपर से लेते हैं, दोनों से लेते हैं। आप आजकल तो एयर ट्यूब वाला सक्शन ट्यूब का इस्तेमाल करते हैं, माने फुटबॉल वाला जो ब्लाडर होता है ना, फुटबॉल को फाड़ के देखिएगा कभी, अंदर से एक तो ब्लाडर निकलेगा, वैसा ही ब्लाडर रहता है, उसका इस्तेमाल करते हैं। लेकिन अभी ऐसा नहीं कह सकते हैं कि बोतल वाला मेथड बंद हो गया है, बोतल वाला बंद नहीं हुआ है, वो पुराना मेथड है, अभी नया वाला तरीका आ गया, पुराना इस्तेमाल नहीं है। अभी हम थोड़ी बोलेंगे नोकिया तैंतीस दस बंद हो गया है, ऐसा तो कह नहीं सकते हम।
लेकिन अभी नया नया बढ़िया बढ़िया फ़ोन आ गया है तो नोकिया तैंतीस धन को कोई पूछ नहीं रहा। बस यही वाला समझिए कि जो बोतल वाला था मेथड वो अभी पुराना हो गया, उसको बैन नहीं किया गया है, पुराना हो गया है, ठीक है। चलिए अब आते हैं फिर से टॉपिक पे। तो अभी हम आपको बता रहे थे कि जो स्टॉपिंग होता है वो आपका तीन तरीके का होता है। पहला होता है प्रीपरेटरी स्टॉपिंग, दूसरा होता है इमरजेंसी जिसको टेम्प्रोरी भी कहते हैं, और तीसरा होता है परमानेंट स्टॉपिंग। सबसे पहले हम बता रहे थे प्रीपरेटरी स्टॉपिंग। प्रीपरेटरी स्टॉपिंग में क्या बताया है कि डिप्लेयरिंग करने से पहले हम इसका इस्तेमाल करेंगे, हैं, इंटेक रास्ता मेन जो एंट्रीज है उसको हम बंद करने के लिए इसका इस्तेमाल करेंगे। आधा काम करके रखेंगे, आधा काम बाद में करेंगे। दरवाज़ा लगा के रखते हैं इसमें हम लोग, ठीक है, और बाद में दरवाज़ा कबाड़ के दीवार लगा देते हैं। ये अगर आइसोलेशन स्टॉपिंग बनाना है तो नॉर्मली अगर बना रहे हैं तो वन डिग्री टू डिग्री है, कुछ ऐसा फायर वायर कुछ नहीं है, तो आप एक मीटर मोटा दीवार बनाते हैं। लेकिन अगर कहीं पे दो परसेंट से ज़्यादा मीथेन गैस निकल गया है या डिग्री थ्री टाइप का है तो आप एक्सप्लोजन प्रूफ स्टॉपिंग बनाते हैं। एक्सप्लोजन प्रूफ स्टॉपिंग क्या होता है इसको भी थोड़ा सा समझ लेते हैं। एक सेकेंड, ओफ, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, थोड़ा सा फाइल इधर उधर हो गया, just a second, just a second, थोड़ा सा समय लेंगे आपका, ठीक है। चलिए ओके, हाँ, तो हम आपको बता रहे थे कि एक्सप्लोजन प्रूफ क्या होता है, इसको भी थोड़ा समझते हैं। चलिए समझते हैं, समझते हैं। देखिए ऐसा है कि एक्सप्लोजन प्रूफ अगर बनाया जाएगा तो दो ठो दीवार बनाया जाएगा। दो ठो दीवार माने एक दीवार आगे है, ठीक है, थोड़ा ड्राइंग मेरा ख़राब है, ड्राइंग पे मत जाइएगा। एक दीवार तो ये हो गया, इसके बाद एक गैप रखा जाता है 4.5 मीटर का, ठीक। इसके बाद फिर से एक ठो दीवार बनता है, क्या बनता है, दीवार बनता है। ये जो दोनों दीवार है, दोनों दीवार का जो मोटाई है वो है एक मीटर। इधर भी दीवार है, एक का इसका मोटाई है एक मीटर। एक मीटर मोटा दीवार रहेगा, बीच में साढ़े चार मीटर गैप रहेगा, जेकरा में मतलब जिसमें अनकम्बस्टेबल मटेरियल भरा रहेगा। अनकम्बस्टेबल मटेरियल क्या है, जैसे बालू हो गया जिसको सैंड कहते हैं, सॉइल हो गया, पत्थर का चूरा हो गया, स्टोन का डस्ट हो गया, है ना, आलतू फालतू मटेरियल हो गया, उसको हम क्या करेंगे बीच में डाल देंगे, ठीक। और एक मीटर का दीवार इधर, एक मीटर का दीवार इधर। आइसोलेशन स्टॉपिंग बनाना चाह रहे हैं तो हम इसी में एक मोटा वाला पाइप ऊपर में पार कर देंगे और वाटर सील जो है वो नीचे में पार कर देंगे, ठीक है। तो एक्सप्लोजन प्रूफ भी बनाते हैं, एक्सप्लोजन प्रूफ स्टॉपिंग हम लोग इसी को कहते हैं। चलिए एक्सप्लोजन प्रूफ जब हम बनाएंगे तो एक टर्म आता है लॉकिंग। क्या टर्म आता है, लॉकिंग। अगर आप झारखंड से होंगे तो मेरा भाषा को समझते होंगे, गोड़ी कोड़ना। अब गोड़ी कोड़ना क्या होता है, जब कभी आप घर बनाना चाहते हैं तो जो ज़मीन है ना सर, ज़मीन, ज़मीन में आप क्या करेंगे, आप गोड़ी कोड़ेंगे। आप अगर उसको ऊपर से देखेंगे, फ्रंट से देखेंगे तो कुछ ऐसा दिखाई देगा, कुछ ऐसा वैली टाइप का हम बनाते हैं, ठीक है। तो इसको क्या बोलते हैं, गोड़ी कोड़ना। जैसे ऊपर में रूफ है, नीचे में फ्लोर है, ठीक। तो आप क्या करेंगे, जो रूफ है, रूफ के थोड़ा सा ऊपर तक आप ऐसे दीवार कोड़ने, दीवार बनाने के लिए थोड़ा ऊपर तक आप गड्ढा कर लेंगे और ऊपर तक दीवार बनाएंगे, ठीक है।
ये जो रेड वाला पोर्शन है ये आप दीवार बना रहे हैं, पूरा ऊपर तक ले गए और दीवार बना रहे हैं, ठीक है। तो ये जो एक्स्ट्रा पोर्शन है इसको क्या बोलेंगे, लॉकिंग, ऊपर भी और नीचे भी। जो लॉकिंग होगा वो मैंडेटरी होता है और वो अलग-अलग कोल के लिए, अलग-अलग टाइप का मैटर के लिए अलग-अलग होता है। जैसे मान लीजिए ऊपर हम पत्थर है, सैंडस्टोन का पत्थर है, तो सैंडस्टोन के लिए थोड़ा सा कम है, समझते हैं। अगर ये कोयला वाला लॉकिंग है तो एक मीटर होगा उसका मैक्सिमम जो डेप्थ होगा। अगर ये सैंडस्टोन के लिए है तो पंद्रह सेंटीमीटर होगा, अगर ये सेल के लिए है तो तीस सेंटीमीटर होगा। तो यहाँ पे आप सोचिएगा कि सैंडस्टोन ज़्यादा मजबूत है, सेल थोड़ा कम है और कोल है तो इसमें अल्टर पटर दिख रहा है। तो ऐसा नहीं है कि कमज़ोर और मजबूत से इसको कोनो लेना देना नहीं है, उसको लेना देना है स्पॉन्टेनियस हीटिंग से। कोयला बहुत जल्दी जलेगा, है ना, सेल पत्थर उसके बाद जलेगा और सैंडस्टोन सबसे लास्ट में जलेगा। इसीलिए कोयला में लॉकिंग जो है वो एक मीटर दिया हुआ है, सेल में तीस सेंटीमीटर दिया हुआ है और सैंडस्टोन टाइप का चट्टान में पंद्रह सेंटीमीटर दिया हुआ है। तो लॉकिंग भी ध्यान रखिएगा, पूछा जा सकता है, पैटर्न चेंज हो रहा है तो कुछ पूछ सकता है, तो ध्यान रखिएगा इस चीज़ को, लॉकिंग क्या होता है, ठीक है, और कितना कितना कौन कौन सा मटेरियल में होता है। दूसरा आता है इमरजेंसी स्टॉपिंग, ठीक है, फाइल बार बार हो जा रहा है, अच्छा ओपन नहीं किए हैं क्रोम से ही, सॉरी कोई नहीं, थोड़ा सा नज़रअंदाज कीजिएगा इस चीज़ को, है ना। चलो तो अभी हम क्या बता रहे थे कि अभी हम बता रहे थे, चलिए एक बार फटाक से चैट में कमेंट बताइएगा, लॉकिंग अगर कोल का है तो कितना हो जाएगा, कोल का में लॉकिंग कितना रखते हैं। दूसरा का जो स्टॉपिंग है उसका नाम है इमरजेंसी स्टॉपिंग। इमरजेंसी स्टॉपिंग क्या होता है, इमरजेंसी स्टॉपिंग मतलब करके कुछ नहीं रखे हैं, कुछ जुगाड़ नहीं है, अचानक से देखें आग लगा है, फटाफट फटाफट लाए और सील कर दिए, ठीक। चलिए, these are constructed after fire और हीटिंग इज डिटेक्टेड. हम पहले से कोनो तैयारी करके नहीं रखे थे, अचानक से देखे कि अरे आग लग गया, अरे बाप रे बाप, लाओ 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 लाओ, जा इसको बंद करो, जाम करो। तो ये क्या है, ये इमरजेंसी स्टॉपिंग है। मतलब इसको हम जब कभी आग देखते हैं या स्पॉन्टेनियस हीटिंग देखते हैं तो फटाक से इस्तेमाल करते हैं। ये प्रिपरेटरी स्टॉपिंग जहां नहीं है उस जगह पे लगाते हैं। प्रिपरेटरी स्टॉपिंग अगर है ही है तो हमको जरूरत ही नहीं इमरजेंसी स्टॉपिंग का। प्रिपरेटरी मतलब आधा काम करके रखे हैं, आग लगा देखें पूरा मार दिए, तो वो तो इमरजेंसी नहीं कहलाएगा। इमरजेंसी कहलाएगा मान लीजिए ऐसा है कि एक इंटेक रास्ता है, दो ठो इंटेक रास्ता एक रिटर्न रास्ता है। अब दोनों इंटेक रास्ता को अगर हमको सील करना अचानक से, कुछ तैयारी नहीं की है, तो उसको बोलेंगे इमरजेंसी स्टॉपिंग। इमरजेंसी स्टॉपिंग में हम पहले दीवार तो बना दिए हैं, दीवार बनाने के बाद हमको एक टर्म है गंटिंग, इसको समझिएगा, G U N I T I N G, gunting क्या होता है समझते हैं। देखो गंटिंग अगर लिख देगा ना तो बड़ा आदमी कंफ्यूज हो जाएगा, लेकिन समझिएगा अब घर बनाते हैं, घर बनाने के लिए आपको अगर प्लस्तरा करना है दीवार को, तो आप बोलते हैं कि बालू को चाल दो। बालू को चाल दो का मतलब जो सैंड है, सैंड में बहुत छोटे-छोटे पत्थर पाए जाते हैं। आप उसको क्या करते हैं, एक स्क्रीन से, मतलब छोटा-छोटा चाली हम लोग बोलते हैं अपना तरफ में, तो उसमें से गुजारते हैं तो बालू बहुत महीन निकलता है, मतलब सैंड जो है बहुत महीन रहता है और कंकड़ को आप अलग कर देते हैं। अब यही जो सैंड है, इस सैंड में आप सीमेंट मिलाते हैं। आप उसको बोलते हैं कि बहुत अच्छा हमको प्लस्तरा करना है या ज़मीन का करना है, तो एक काम करो, जो बालू है उसको कम रखो और जो सीमेंट बालू है उसको तीन डबली कर दो और जो सीमेंट है उसको एक डबली कर दो। ऐसा कर करके आप इंस्ट्रक्शन देते हैं, या जो राजमिस्त्री होता है वो इंस्ट्रक्शन देता है। तो तीन डबली और वन डबली का मतलब ये हुआ कि अब जो गंटिंग करेंगे, गंटिंग में बालू और सीमेंट मिलाएंगे। पानी तो अब इसमें काउंट होता नहीं है, पानी अलग से मिलाते हैं लेकिन काउंट नहीं होता है। तो जो सीमेंट है ये अगर हम एक डबली मिला रहे हैं तो सैंड जो है वो हम तीन डबली मिलाएंगे, यानी one is to three ratio में मिलाएंगे। आप बुक में देखिएगा three is to one ratio लिखा हुआ है, लेकिन उसमें उल्टा लिखा हुआ है, ठीक है। सैंड लिखा हुआ है यहाँ नीचे और सीमेंट लिखा हुआ है यही, तो इसका भी मतलब यही हो जाएगा सर, सैंड तीन और सीमेंट एक। यहाँ पे वन इस टू थ्री लिखे, कंफ्यूज आना नहीं है, थोड़ा एक बार ले एक लाइन पढ़ लीजिएगा उसके बाद कंफ्यूज जाइएगा, ठीक। तो सीमेंट जो है एक डबली डाल रहे हैं तो जो बालू है वो तीन डबली डालेंगे और इसको मिलाएंगे। तीन डबली बालू और एक डबली सीमेंट का जो मिश्रण होता है ना, बहुत तगड़ा होता है, बहुत तगड़ा। मतलब आप दीवार में लगा के बढ़िया से प्लस्तरा कर दीजिएगा तो कभी लीक नहीं करेगा, है ना, इतना अच्छा प्लस्तरा होता है। तो इसीलिए गंटिंग में बोला गया कि अगर हम गंटिंग कर रहे हैं तो एयर कंप्रेसर से दोनों का मिश्रण बनाने के बाद एयर कंप्रेसर से इसको हम लोग दीवार में, यानी कि जहाँ स्टॉपिंग किए हैं उसके ऊपर में पूरा छींटते हैं, यानी प्लस्तरा करते हैं ना, तो प्लस्तरा हाथ से नहीं कर रहे हैं बल्कि एयर कंप्रेसर से कर रहे हैं। लेकिन आजकल कंप्रेसर तो भैया इस्तेमाल कम हो रहा है, आजकल इलेक्ट्रिक मोटर आ गया है, तो मोटर वाला जोड़ के हम उससे करते हैं, गंटिंग करते हैं, ठीक है। अगर हम गंटिंग नहीं कर पा रहे हैं किसी कारण से, उतना भी मेरे पास टाइम नहीं है कि भैया हम गंटिंग करें, तो एक मटेरियल आता है लेटेक्स। क्या आता है? लेटेक्स। ये आपका टेम्प्रोरी आता है, मतलब बना बनाया आता है सर, रेडीमेड आता है, है ना। जैसे हो, होता है ना कि काटो घोलो लगा लो, तो ऐसा ही है लेटेक्स। इसको काटो घोलो, मतलब एक बार फेंट फाट दो बढ़िया से, और उसके बाद उसको कंप्रेसर से, कंप्रेस एयर वाला जो गन आता है उससे उसमें छींट दो, ठीक है। जहाँ पे दीवार बनाए हैं आप, दीवार बनाए तो दीवार में प्लस्तरा करना, प्लस्तरा करने के समय तो आपके पास है नहीं, तो फटाफट फटाफट इसमें लेटेक्स छींट दो। लेटेक्स एक केमिकल होता है, वाइट वाइट कलर का जनरली होता है देखने में, और इसको हम इस्तेमाल करते हैं इमरजेंसी स्टॉपिंग बनाने के लिए। अब लास्ट में आते हैं परमानेंट स्टॉपिंग, ठीक है। परमानेंट स्टॉपिंग क्या है? परमानेंट स्टॉपिंग जनरली लोहा का, लाइम का ऐसा बनाते हैं, ठीक है। और टेम्प्रोरी स्टॉपिंग बनाने के बाद बनाते हैं।
ठीक है। टेम्प्रोरी स्टॉपिंग बनाने के कम से कम 48 घंटा के बाद बनाते हैं। तो अभी हम थोड़ा देर पहले आपको बताए थे कि जो इमरजेंसी स्टॉपिंग उसी को टेम्प्रेरी स्टॉपिंग कहते हैं। इमरजेंसी स्टॉपिंग में जल्दी जल्दी एक तो दीवार बना दिया और दीवार में प्लस्तरा कर दिया। अब ऐसा नहीं कि उसको आप छोड़ दीजिएगा, ठीक है, क्योंकि उसमें लॉकिंग वॉकिंग का तो आपको टाइम मिला नहीं। तो ऐसा तो है कि भैया आप दीवार बना दिए हैं, कहीं से लीक कर जाएगा तो फिर तुम्हारा बर्बाद हो जाएगा दीवार। तो आपको एक तो परमानेंट स्टॉपिंग बनाना पड़ेगा, उसके आजू बाजू में कहीं आसपास में दूरी पे एक परमानेंट स्टॉपिंग बनाना पड़ेगा। अब जब परमानेंट स्टॉपिंग बनाइएगा और टेम्प्रोरी स्टॉपिंग जो बनाया यानी इमरजेंसी स्टॉपिंग बनाया है उसके 48 घंटे के बाद यानी दो दिन के बाद आप बनाइएगा, ठीक है, ताकि उसको भी थोड़ा पकने में टाइम लगेगा। सीमेंट का घर बनाया तो अगला दिन आप नहीं ना उसके ऊपर कुछ और कीजिएगा, थोड़ा सूखने देते हैं, पानी डालते हैं, तो 48 घंटा के बाद हम लोग बना सकते हैं। तो अगर आपसे पूछा जाएगा कि सीक्वेंस क्या है, इनमें से सबसे पहले क्या बनाया जाता है, ऑप्शन देगा सबसे पहले इमरजेंसी स्टॉपिंग, दूसरा है टेम्प्रोरी, तीसरा है बोथ, चौथा है परमानेंट। इनमें से कौन सा स्टॉपिंग पहले बनाया जाएगा? तो आपको बोथ में टिक करना है, क्योंकि अभी हम बताएँ कि इमरजेंसी टेम्प्रोरी एक ही चीज़ है। तो इमरजेंसी टेम्प्रोरी को पहले बनाया जाएगा, बाद में परमानेंट को बनाया जाएगा। कितना देर के बाद? 48 घंटा के बाद बनाया जाएगा। कितना देर के बाद? 48 घंटा के बाद बनाया जाएगा, ठीक है। चलिए, परमानेंट स्टॉपिंग जो है लास्ट स्टेप होता है किसी चीज़ को सील करने के लिए। अगर परमानेंट स्टॉपिंग बन गया मतलब हम समझ लेंगे कि वो क्रॉस सेक्शनल जो एरिया है वो पूरी तरह से सील हो गया है, ठीक है। इसका जो मिनिमम थिकनेस होता है वो एक मीटर होता है और रूफ में जैसे जैसे इसका रूफ का साइज बढ़ता है, ठीक है, तीन मीटर से ज़्यादा हाइट होते जाता है, हर तीन तीन मीटर पे पंद्रह सेंटीमीटर इसका थिकनेस जो है वो बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है। इसको समझिएगा क्या बोलना चाह रहे हैं हम। कह रहे हैं कि एक नॉर्मल साइज का गैलरी, ठीक, तीन मीटर हाइट है पूरा पूरा, तीन से कम पकड़ के चलिए, तीन से थोड़ा कम है। तो अभी जो मोटाई रखे हैं वो कितना रखे हैं, एक मीटर। अब तीन मीटर से जितना भी बढ़ाते जाएँगे, पंद्रह पंद्रह सेंटीमीटर पे इसका जो हाइट मोटाई होगा, ठीक है, सॉरी इसका जो मोटाई होगा वो बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, ठीक है। तो परमानेंट स्टॉपिंग हम लोग जहाँ पर भी लगाते हैं, कुछ फिटिंग हम लोग इस्तेमाल करते हैं, सॉरी जहाँ कहीं भी स्टॉपिंग लगाते हैं, कोई भी टाइप का स्टॉपिंग, वहाँ पे हमको कुछ ना कुछ फिटिंग रखना पड़ता है। सबसे पहले उस पर्टिकुलर एरिया को वाटर गेज से आप कनेक्ट करके रखते हैं, प्रेशर को लगातार नज़र रखने के लिए। दूसरा है कि थर्मामीटर आप उसमें अटैच करते हैं, या फिर आप जाके मैनुअली भी नाप सकते हैं थर्मामीटर को इंस्टॉल करके लेके सैम्पलिंग पाइप के आसपास में। और तीसरा है सैम्पलिंग पाइप विथ वाल्व, उसमें वाल्व लगा रहता है। तो ये तो कॉमन कॉन्सेप्चुअल पॉइंट हो गया, ठीक है। अभी हम यहाँ पे समझते हैं कि वाटर गेज अगर ना रहे तो क्या कुछ और भी इस्तेमाल किया जा सकता है। देखिए water gauge generally pressure difference को बताता है। किसको बताता है? प्रेशर डिफरेंस को बताता है। क्या हम प्रेशर डिफरेंस मैनुअली नहीं कैलकुलेट कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। प्रेशर नापने के लिए जो इंस्ट्रूमेंट आता है वो उसको कहते हैं बैरोमीटर।
बैरोमीटर दो प्रकार का होता है, एक होता है एनरॉइड बैरोमीटर और एक होता है फोर्टीन बैरोमीटर। एक होता है एंड्रॉयड बैरोमीटर, एक होता है फोर्टीन बैरोमीटर। एंड्रॉयड बैरोमीटर कैसा होता है सर? एक वो मस्त छोटा घड़ी है ना, घड़ी हाथ में जो रखते हैं आप घड़ी, उस टाइप का होता है। इसको मस्त पॉकेट में डालिए, चल दीजिए, जहाँ जांच करना वहाँ निकालिए, देख लीजिए क्या है प्रेशर वहाँ का। इसको बोलते हैं एंड्रॉयड बैरोमीटर। और फोर्टीन बैरोमीटर क्या होता है? फोर्टीन बैरोमीटर माइंस ऑफिस में जो है मैनेजर साहब जहाँ बैठे हैं टेबल के जस्ट सामने लगाया जाएगा। मैनेजर साहब गर्दन घुमाएंगे, फोर्टीन बैरोमीटर को देखेंगे और देखेंगे प्रेशर ज़्यादा है कि कम है। अगर प्रेशर ज़्यादा है तो समझ जाएंगे कि माइंस में आग लग गया है और कुछ ऐसा दुर्घटना हो गया है या जिसके कारण प्रेशर ज़्यादा हो गया है। और अगर कम हो गया तो समझ जाएंगे कि माइंस में गैस हो गया है, ठीक है। फोर्टीन बैरोमीटर में ऐसा माना जाता है कि जो सात सौ साठ M M, seven sixty M M mercury, यानी कि एक फोर्टीन बैरोमीटर है कुछ ऐसा, ठीक। इसमें ऐसे ऐसे करके बहुत सारा लेवल बनाया हुआ, स्केल बनाया हुआ है। इसमें एक होता है सात सौ साठ एम एम तक। अगर सात सौ साठ एम एम तक मरकरी भरा हुआ है, माने उतना दूर तक पहुंचा है मरकरी, तब समझेंगे कि जो मेरा एटमॉस्फेयर का, जो मेरा माइंस का एनवायरनमेंट है, एटमॉस्फेयर है, वो एकदम नॉर्मल है। अगर इससे थोड़ा सा कम हो जाता है, मतलब प्रेशर गिर रहा है, इससे थोड़ा ऊपर हो जाता है तो प्रेशर बढ़ रहा है। अगर ऊपर होता है नॉर्मली, अगर सात सौ पैंसठ हो गया तो कोई दिक्कत नहीं है, सात सौ सत्तर हो गया कोई दिक्कत नहीं, अचानक से हम देखें आठ सौ पैंसठ हो गया तो हम समझ जाएंगे कि माइंस में आग लग गया है या इनंडेशन का खतरा हो रहा है। और अगर अचानक से बहुत ज़्यादा गिर गया, मान लीजिए छः सौ साठ हो गया तो हम समझ जाएंगे कि माइंस में प्रेशर बहुत ज़्यादा घट रहा है, मतलब कहीं से निकल निकल के फेस में गैस भर रहा है। तो ये फोर्टीन बैरोमीटर को देख के ही मैनेजर साहब अंदाज़ा लगा लेगा। कभी कभी ओवरमैन मैनेजर साहब का रूम में चाबी खोल के घुसता है देखने के लिए। अगर मैनेजर साहब नहीं है तो आदमी सोचता है कि काहे घुस रहा है मैनेजर का रूम में बार बार ओवरमैन, कहीं चोरी करने तो नहीं जा रहा। नहीं, चोरी करने नहीं जा रहा ओवरमैन, ओवरमैन फोर्टीन बैरोमीटर को देखने जा रहा है। इसको देख के माइंस का स्थिति को अंदाजा लगाया जा सकता है। एंड्रॉयड बैरोमीटर आप पर्टिकुलर एक जगह का प्रेशर को नापते हैं। अभी देखिए, मान लीजिए ऐसा है कि वेंटिलेशन ऑफिसर एंड्रॉयड बैरोमीटर को एक जगह जाके देखा, प्रेशर तो मिल गया उसको। अब दूसरा जगह जाके देखा, एक जगह प्रेशर देखा दस एटमॉस्फेरिक है, दूसरा जगह देखा एक एटमॉस्फेरिक प्रेशर है। क्या दोनों के बीच का डिफरेंस वो नहीं निकाल सकता है? निकाल सकता है, लेकिन इसमें थोड़ा समय लगता है, बार बार आना जाना पड़ता है, इसलिए हम लोग वाटर गेज का इस्तेमाल करते हैं। तो वाटर गेज प्रेशर डिफरेंस को नापता है, न कि प्रेशर को नापता है। तो वाटर गेज, थर्मामीटर और सैम्पलिंग पाइप, ये तीनों इंपॉर्टेंट फिटिंग होते हैं। वाटर गेज से ट्यूब को कनेक्ट कर दिया जाता है, आजकल तो सेंसर आ गया है तो जरूरत नहीं पड़ता है, ठीक है। सैम्पलिंग पाइप को तीन मीटर तक पीछे निकाल के रखते हैं। अब इसका क्या मतलब है, इसको समझते हैं। ये देखिए जो फोटो देख रहे हैं, ये सैम्पलिंग पाइप को यहाँ पे तीन मीटर पीछे तक निकाल के रखा जाता है। इधर आदमी खड़ा है, ये सील किया जा चुका है इस साइड में, तो सील किया जा चुका है तो आदमी यहाँ पे मतलब जो सैम्पलिंग पाइप रहेगा वो पीछे में तीन मीटर तक निकाल के रखा जाएगा। कितना मीटर तक निकाल के रखा जाएगा? तीन मीटर तक निकाल के रखा जाएगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा, तीन मीटर तक निकाल के रखा जाएगा।
फाइल को मैंने सेव नहीं किया है, डायरेक्ट मैं ड्राइव से पढ़ा रहा हूँ, इसीलिए थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है। कोई बात नहीं, तब तक एक तो क्वेश्चन फेंक देते हैं, कैच कीजिएगा। मेरा क्वेश्चन है, अगर कहीं पे आप कोयला का स्टॉक रख रहे हैं तो एक स्टैक में मैक्सिमम कितना टन कोयला रखा जा सकता है? एक बार जब एक गिराते हैं ना डंपर से कोयला, तो कैसे जमा हो जाता है, हाँ, बस वैसे उसी को बोलते हैं एक स्टैक, ठीक है, है ना। तो उसमें मैक्सिमम कितना टन कोयला रखा जा सकता है? एक डंपर हम नहीं बोल रहे हैं, हम बोल रहे हैं एक पर्टिकुलर जगह पे जहाँ पे कोयला जमा करके रखे हैं उसको हम लोग कहते हैं स्टैक। तो बताइएगा इसका आंसर कमेंट में, ठीक है, कमेंट में बताइएगा। चलिए थोड़ा इसको समझ लेते हैं, लास्ट ही टॉपिक है, कोई नहीं। चलिए यहीं पे आते हैं। तो आपको जो क्वेश्चन पूछे थे एक स्टैक में, तो याद रखिएगा 200 टन कोयला, 200 टन कोयला तक आप रखते हैं। और स्टैक मतलब जहाँ पे आप एक बार कोयला जमा करके रखें, कुछ ऐसा ऐसा करके आपको रखना पड़ता है कोल स्टॉक में कोयला, ठीक है। तो इसमें जो स्टैक है, एक पर्टिकुलर स्टैक, इसमें 200 टन कोयला मैक्सिमम रख सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं रख सकते हैं, स्पॉन्टेनियस हीटिंग का खतरा होता है। इसके बाद इसका जो पर्टिकुलर हाइट है, ये हाइट भी तय होता है, 1.5 मीटर से लेकर के 3 मीटर हाइट तक आप मैक्सिमम रख सकते हैं, ठीक है, इससे ज़्यादा हाइट नहीं रख सकते, ये एवरेज आपको मेंटेन करके रखना पड़ता है, है ना। तो सैम्पलिंग पाइप के बारे में बता रहे थे कि 3 मीटर पीछू तक रहता है, है ना। और वाटर सील के बारे में आपको हम बता चुके हैं कि डूबा रहता है पनिया में, कोनो गैस भारी होता है, कोई गैस हल्का होता है, तो भारी हल्का दोनों आपको ऊपर नीचे सैंपल लेना पड़ता है, ठीक है। पाइप हम लोग कहाँ लगाते हैं? अगर मान लीजिए ऐसा है कि इतना बड़ा दीवार है, आप कहाँ घुसा दीजिएगा पाइप को, उसका एक तो दिमाग में पॉइंट रखना पड़ता है कि pipe should be near the roof, मतलब रूफ के नज़दीक होना चाहिए। Height between half and three by four to the stopping, यानी कि स्टॉपिंग जो है, स्टॉपिंग का जितना चौड़ाई लंबाई है, इसमें तीन बाई चार भाग और ऊपर से अगर बात करेंगे तो आधा, ठीक है। मान लीजिए ऐसा है कि 3 मीटर का रूफ का हाइट है, 3 मीटर का स्टॉपिंग का हाइट है, तो कहीं पे 1.5 मीटर में हम क्या करेंगे, एक तो बनाएंगे। अब जो चौड़ाई होगा उस चौड़ाई में थ्री बाई फोर को हम करके निकाल लेंगे, ठीक है। मान लीजिए ऐसा है कि चौड़ाई है 12, तो अब इसमें इंटू करेंगे तीन बाई चार, तो काट लीजिएगा चार, चार तीन बारह, तीन तीन नौ, मतलब 9 मीटर के चौड़ाई के बीच में, मतलब अगर मान लीजिए ऐसा है कि 10 मीटर 12 मीटर का चौड़ा उतना होता नहीं है, मान लीजिए एक पॉइंट बता रहे हैं, तो आप 9 मीटर चौड़ाई पे पॉइंट मारिएगा और ऊपर से हाफ दोनों जहाँ पे मिल कर जाएगा, जहाँ पे इंटरसेक्ट हो जाएगा, उस जगह पे आप सैम्पलिंग पाइप को डालेंगे, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, वन बाई टू हाइट का और थ्री बाई फोर स्टॉपिंग का साइज का, ठीक है, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, जब स्टॉपिंग बनाते हैं, स्टॉपिंग बनाने के बाद इसमें प्लस्तरा करते हैं। अगर प्लस्तरा नहीं कर सकते तो गंटिंग करते हैं। उसके बाद उसमें वाइट वॉश करते हैं। वाइट वॉश मतलब चूना मारते हैं वाइट कलर का, ठीक है। वाइट कलर का चूना क्यों मारते हैं, तो भैया वाइट कलर का जब चूना मारेंगे, अब इसमें कभी क्रैक होगा ना, तो क्रैक होगा तो अंदर से हवा तो लीक करेगा, तो जब लीक करेगा तो उसमें एक तो काला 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 लाइन दिखाई देगा, क्योंकि अंदर में तो कोयला है, वही वाला कोयला निकल निकल के बाहर आने की कोशिश करेगा हवा में घुल के, जिसके कारण वाइट वाला में एक लाइन दिखाई देगा काला काला, ठीक है, स्ट्रीक दिखाई देगा। उसी को देख के हम समझ जाएंगे कि नीचे से यानी पीछे साइड से जो वेंटिलेशन, अ, स्टॉपिंग है उसका पीछे साइड से हवा लीक कर रहा है, ठीक है। चलिए आज इतना ही रखते हैं, एक सेकेंड, अ, चलिए जितना भी टाइम है कोई बात नहीं, आज इतना ही रखते हैं। I hope आज का क्लास आपको समझ में आया होगा अच्छे से, और अभी लगातार आपका पढ़ाएंगे। मेरा टारगेट ये नहीं कि हफ्ता में तीन दिन आपको पढ़ाना है, मेरा टारगेट है कि जितना जल्दी और टाइम पे ख़त्म हो सकता है आपका, वो मेरा मेन टारगेट है, ठीक है। दिन से लेना देना नहीं, तीन दिन कहे थे बट अभी पा-, पाँच दिन छः दिन सात दिन लगातार क्लास ले रहे हैं, तो थोड़ा सा प्रेशर झेलने का आदत डालिए, ठीक है। चलिए आज इतना ही रखते हैं क्लास को, मिलते हैं अगला क्लास में, तब तक सबको जय हिंद।